शार्दिय नवरात्र में पूरे नौ दिन तक आदिशक्ती की विधिवत आराधना के बाद मंगलवार को महापर्व विजदश्मी पर मा दुर्गा को बेटी की तरह विदाई दी जा रही है पूजा पंडालों से दुर्गा प्रतिमाओं का विसर्जन शुरू हो गया है नगर के ज्यादातर और प्रसिद पूजा पंडालों से मा दुर्गा की विदाई बुधवार को होगी इसके पहले शहर के बंगी समाज के पूजा पंडालों में सिंदूर खेला की सदियों पुरानी परंप्रा भी निभाए गई पूजा पंडाल में सिंदूर खेला में सुहागिन महिलाओं ने मातारानी को सिंदूर चड़ाया महिलाओं ने मा को समर्पित सिंदूर को अपनी मांग में भर कर एक दूसरे के गालों को सिंदूर से रंग दिया पंडालों में सिंदूर खेला के दोरान पूरा माहौल सिंदूर में हो गया उनलेख यह है कि बंग्य समाज में मानेता है कि सिंदूर खेला के साथ मा दुर्गा की विदाई से पती की उन्हों लंबी होती है माता को मिठाई खिलाने के बाद नम आखों से उन्हें मायके से ससुराल विदा किया जाता है बंगिय समाज के पूजा पंडालों सहित जिले के अन्य पूजा पंडालों में मातारानी की प्रतिमाओं को विर्सिजन के लिए रवाना करने के समय वहां बेटी के विदाई जैसा माहौल रहता है विसर्जन के पूर्व विधिवत पूजन अर्चन के बाद करी सुरक्षा के बीच दुर्गा प्रतिमाओं को पूजा समितियों के कारे करता पदाधिकारी गाजे बाजे के साथ चिन्हित तालाबों और कुंड पर ले जाते हैं